गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। तो अभी क्या है कि साइडवे मूवमेंट की वजह भी है, देखिए सैटरडे और संडे दो दिन वीकेंड है, तो वीकेंड की वजह से वॉल्यूम देखिए ऑलरेडी वैसे भी कम आता है, इंटरेस्ट लोगों का कम रहता है। दूसरा ये है कि भाई और मार्केट में ऐसा कुछ है नहीं, कोई उठापटक है नहीं, कोई नेगेटिव पॉजिटिव ज़्यादा चल नहीं रहा कुछ भी। अब देखिए चलाने से चल रहा है, यहाँ तो आजकल कोई नेचुरल चीज़ें चल नहीं रही हैं, वेल्स इधर मार्केट को ले जाती हैं उधर चला जाता है। तो यहाँ पर देखिए अभी रात ऐसा कुछ हुआ नहीं है, केवल नेचुरल ये दो ढाई सौ तीन सौ डॉलर का अप एंड डाउन तो देखिए चलता है मार्केट में। इथेरियम भी देखिए आपका साइड पे हो गया, सत्रह सौ चौरानवे डॉलर पे चल रहा है। बी एन बी तीन सौ दस, यानी लगभग आप देखिए वही सब के सब साइड वे मूवमेंट में है। असर वही है कि साहब बी टी सी नहीं चला तो कोई भी नहीं चला, सब के सब जो आप साइड वे मूवमेंट में देख सकते हैं। शिबाइनू आपका जरूर थोड़ा सा वो कहते हैं पैनिक क्रिएट कर रहा है, क्योंकि शिबाइनू में लोगों को बहुत ज़्यादा यकीन है, विश्वास है, उसके बाद भी इसमें कुछ नहीं हो रहा है। क्योंकि आप ये देख लीजिए फाइव टाइम जीरो एट सिक्स की सीरीज में चल रहा है, यानी कि दस की सीरीज से भी नीचे आ गया है। एक जीरो किल करने की बजाय और एक जीरो इसमें बढ़ गया, यानी फोर की जगह इसमें फाइव जीरो हो चुके हैं। और आपका जो कल इलॉन मस्क की वजह से पंप किया था, यानी कि PEPE, उसको देख लेते हैं उसके मार्केट कैप में कितना सुधार आया। तो देखिए साहब उसके मार्केट कैप में कुछ भी सुधार नहीं आया है। कल जो पंप हुआ उससे पहले भी ये इसी रेंज में था और आज भी वही है। तो इसमें से आप ये कहोगे बहुत ज़्यादा कुछ निकला है या आया है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कल हाँ इलॉन मस्क का जो ट्वीट था उसकी वजह से इसमें ज़रूर थोड़ा सा ये पंप आया था, क्योंकि जबकि इलॉन मस्क का कोई लेना देना था ही नहीं। इलॉन मस्क भी मज़े लेने के लिए आजकल ट्वीट करता है। देखिए सीधी सी बात है, जब उसका कोई लेना देना नहीं है उसको PEPE को मेंशन ही नहीं करना चाहिए। तो इससे पहले देखिए फ्लोकी का उसने किया, तो चलो फ्लोकी में कहीं ना कहीं थोड़ा सा पंप आया और अच्छा खासा वहाँ प्रॉफिट भी लोगों ने बुक किए, काफ़ी दिन तक वो चीज़ चर्चा में रही और टिका भी हिसाब किताब। लेकिन PEPE के बारे में ये दोबारा ट्वीट इतनी आसानी से इतनी जल्दी करेगा नहीं, क्योंकि अब यहाँ पे इसकी खिंचाई भी हो गई है। क्योंकि आप इसके अगर ट्वीट्स वगैरह इसको जो रिप्लाई लोगों ने दिया वो देखिए बहुत ज़्यादा इसकी खिंचाई भी की है कि भाई ये सब क्या है तुम्हारी, इस, इस तरीके से वो कहते हैं भत अपने आप ही पिटवा लोगे, तुम्हारी इज्जत नहीं रहेगी मार्केट में कुछ भी। तो देखिए तब से फिर PEPE में अब डाउनफॉल भी है। कल जो पचास परसेंट पंप किया था आज दस परसेंट रह गया है। और आप अगर ग्राफ में देख रहे हैं तो ये डाउनफॉल ही है और साइड पे जाके और आज डाउनफॉल शुरू हो गया है। हाँ, PEPE में एक चीज़ आपको नोटिस जरूर रखनी पड़ेगी और वो ये है कि अगर कोई भी सेलिब्रिटी अगर इसके पीछे कोई ट्वीट करेगा, बेशक इसको घुमा फिरा के करे या डायरेक्ट इसको करे, तो देखिए PEPE में पंप आएगा। तो आप इस चीज़ का फ़ायदा ज़रूर उठाएं। ये अब जस्ट लाइक डॉज कॉइन की तरह हो गया। जैसे डॉज कॉइन में जब भी इलॉन मस्क कोई ट्वीट करता है तो डॉज कॉइन का प्राइस अप हो जाता है, जैसे ही हाइप ख़त्म होती है प्राइस नीचे आ जाता है। तो वही चीज़ अब PEPE में होगी। कोई भी सेलिब्रिटी, कोई भी बड़ा इन्फ्लुएंसर, कोई भी बड़ा एक्सचेंज का मालिक या एक्सचेंज इसको अगर ट्वीट करेगा, अपने यहाँ लिस्ट करेगा बड़े पे, तो इसके प्राइस में देखिए आपको उछाल नज़र आएगा। तो आप इसी चीज़ का फ़ायदा उठाएं, बाकी लॉन्ग टर्म में ये कुछ नहीं देने वाला। तो आप, मैं आपको बहुत क्लियर कट बोल रहा हूँ, जो लोग नहीं समझते उन्हीं के लिए बोल रहा हूँ कि भाई इस टोकन में ऐसा कुछ नहीं है, केवल अब ये ट्वीट पर चलेगा। और आपने ये चीज़ कल देख ही ली कि इलोन मस्क ने ट्वीट किया, ये पंप करने लगा, अब उसकी हाइप ख़त्म हो गई तो नीचे आने लगा। अब फिर किसी ट्वीट का इंतजार है, जैसे ही कोई ट्वीट होगा या कोई सेलिब्रिटी बहुत बड़ी बाइंग कर ले इसमें, तो अब ऐसे इवेंट जब इसमें होंगे तो इसमें पंप आएगा, उस पंप का आप फ़ायदा उठाइए, बाकी दूर रहिए इससे। बस मैंने आपको बहुत क्लियर कट बोल दिया है भाई, जिसको समझना है समझ लिए, नहीं समझना आपकी मर्जी है। ये केवल अब ट्वीट्स पर चलेगा और इसमें कुछ नहीं है। Bitgert brise जो कल वीडियो के पीछे जिसने ये पंप किया है, तो आप देख रहे हैं अब साइड वे मूवमेंट है, और साइड वे मूवमेंट है इसका मतलब ये है कि अब इसमें जो है कहीं ना कहीं डाउनफॉल शुरू हो सकता है। और ये लगभग वही देखिए 37 की सीरीज़ तक गया था। तो देखिए अब जो 37 की सीरीज़ तक गया है और जिन्होंने पिछली वाली जो इसकी हाइप क्रिएट हुई थी तो वहाँ 37 या 38 की सीरीज़ में तो ख़रीदा ही था। अब वो अगर 42, 45 या इस सीरीज में नहीं जाएगा तब तक उन्हें क्या फ़ायदा होगा।
देखिए
Bitgert में यहाँ केवल उन लोगों को फ़ायदा है जिन्होंने 27, 28 या 30 की सीरीज पर अगर ख़रीदा है तो उनको देखिए थोड़ा सा फ़ायदा है, और उन्हीं लोगों को यहाँ फ़ायदा मिला भी है। तो देखिए यहाँ हमने कोई इस तरह की बाइंग की ही नहीं थी, और जिन्होंने की है तो भाई उनको मैंने बहुत क्लियर कर बोला भाई अब प्रॉफिट आप ले सकते हो। तो यहाँ पर देखिए आप अभी भी मौका है, आप चाहो तो यहाँ अपना 20-30% के आसपास प्रॉफिट आप बुक कर सकते हो अगर आप फ़ायदे में हो तो। वरना जो लोग 35 से ऊपर की सीरीज पर बाय करके बैठे हैं भाई देखिए उनको कोई फ़ायदा नहीं है, उनके सिवा देखने के अलावा उनके पास और कोई चारा भी नहीं है, क्योंकि 45, 44 की सीरीज से ये गिर के यहाँ तक पहुँचा है। तो अब प्रॉब्लम क्या है पता है? प्रॉब्लम ये है कि 20% नीचे आ जाता है तो लोग चिल्लाने लगते हैं, और 2% भी अगर ऊपर चला जाता है तो लोग बस बुलिश हो जाते हैं, बस ऊपर गया, हो गया, हो गया, ऊपर हो गया, ऊपर हो गया, करोड़पति बनाएगा। तो भाई ये चीज़ भी तो समझिए थोड़ा सा कि ये आया नीचे कितना आया था वो भी तो ध्यान रखिए कि ये 20% नीचे गिरा है। तो भाई 45 से ये 26-27 की सीरीज पे आया है, तो आप इसकी गिरावट भी तो महसूस कीजिए कि कहाँ से कहाँ गिर के आया है। केवल अब वो 26 की सीरीज से अगर वो 28 की सीरीज में या 30 की सीरीज पे चला गया है तो उसको कोई ऊपर जाना नहीं कहेंगे। पहले इसकी हमें गिरावट भी देखनी पड़ेगी कि गिर के आया कहाँ से है। तो भाई ये चीज़ें थोड़ा सा मार्केट में जब आदमी रहता है तो जब महसूस करता है, थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाता है, तब ये चीज़ें समझ में आती हैं। वरना जो नया नया बंदा आता है उसको तो यही समझ में आता है अरे ये तो बुलिश हो गया, बुलिश हो गया, लेकिन उसको ये पता ही नहीं कि ये प्राइस कहाँ से कहाँ नीचे गिर के आया है। तो भाई इन चीज़ों का हमेशा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो फिलहाल भाई देखिए जिन्होंने नीचे बहुत डिप में बाई किया है तो उनको तो प्रॉफिट हो रहा है, और मैं अभी भी यही कहूँगा 25 से 30% आप प्रॉफिट ले सकते हो। देखिए साहब कल इसमें माइग्रेशन हुआ, वी टू से वी थ्री में कन्वर्ट हो गया और ट्रेडिंग में अब आपका वी थ्री ही चलेगा।
तो यहाँ पर आपको पहली वार्निंग है ये कि आप जो है अब कोई भी वी टू volt इनू नहीं खरीदेंगे। यानी अभी भी देखिए एक्सचेंजों पर या वैसे अपडेट होने में थोड़ा टाइम लग सकता है, तो किसी के पास अगर आपको ख़रीदना है तो आप वी टू वर्जन नहीं लेंगे, यानी volt इनू वी टू नहीं लेंगे, आप परचेज नहीं करेंगे। अब आपको purchase Volt Inu V three करना है। तो धीरे धीरे ये अपडेट हो रहा है और जैसे ही एक्सचेंजों पर अपडेट हो जाएगा वी थ्री आपको अवेलेबल होगा और वी थ्री ही आप सेल बाय करें जो भी करना चाहते हैं। लेकिन कल से ये जो है जैसे इसका माइग्रेशन का हुआ है तो थोड़ा सा आप देख रहे हैं सत्रह अठारह परसेंट प्राइस करीब करीब इसका ऊपर अप अप भी हुआ है। तो ऐसा मोस्टली बहुत कमी होता है कि एक्सचेंजों पर इस तरह की चीज़ें देखने को मिले कि भाई ये माइग्रेशन हो और प्राइस ऊपर चला जाए, तो लेकिन volt इनू में ऐसा हुआ है तो थोड़ा सा सत्रह अठारह परसेंट का अप है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लेकिन एक चीज़ और भी है इसकी, कल जो है जो इन्होंने पहले अनाउंसमेंट किया था कि भाई पंद्रह मई को ये वन बिलियन डॉलर की volt इनू की बर्निंग भी करेंगे। तो अब कल जो चीज़ है वो देखनी पड़ेगी भाई, अगर इन्होंने कल बर्निंग की तो फिर आप थोड़ा सा होल्ड कीजिए, अभी आप इसमें जो है प्रॉफिट ना लें। लेकिन अब डिपेंड करता है ये बर्निंग करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन अनाउंसमेंट तो किया है, अगर इन्होंने किया तो मे बी इसका प्राइस थोड़ा सा और ऊपर हो सकता है। लेकिन देखिए रिस्क है आजकल, तो देखिए रिस्क है, कुछ भी हो सकता है। अगर ये ऐसा हुआ तो प्राइस बढ़ेगा, अगर बर्निंग ना हुई तो प्राइस डंप भी हो सकता है। दूसरा हाइप जो बनी हुई है मे भी हो सकता है उससे पहले ही ठंडी हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हम थोड़ा सा सेफ साइड खेलने तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ भी आप 25% अगर प्रॉफिट ले लें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर प्राइस ऊपर जाए तो बहुत अच्छा भाई, हमारे पास हमारा प्रिंसिपल और 75% फिर भी उसमें रखा है। और अगर यहाँ से प्राइस नीचे भी आता है तो कम से कम ये हो जाएगा हमने कम से कम कुछ प्रॉफिट तो लिया। तो देखिए cryptocurrency है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा देख लीजिए अपने हिसाब से जैसा आपको ठीक लगता है। मैं तो यही कहूँगा अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट ले लें तो ज़्यादा अच्छा है, पच्चीस परसेंट ले लीजिए, बेहतर रहेगा। प्राइस चाहे ऊपर जाए या नीचे जाए हम फिर लॉस में नहीं रहेंगे। कल इनकी बर्निंग भी है वन मिलियन डॉलर की, तो देखते हैं क्या होता है बर्निंग के टाइम पे ये कितना अप होता है। मार्केट में मैं आपको बता ही दिया सब साइड में मूवमेंट चल रहा है, कल देखते हैं क्या होता है। बाकी बीटीसी का डोमिनेंस देखिए 46.33% पर अभी चल रहा है। तो ये बीटीसी का डोमिनेंस भी देखिए थोड़ा थोड़ा सा नीचे आ रहा है। अगर ये नीचे आएगा तो फिर आपके अल्ट कॉइन्स जो है ना ये कहीं ना कहीं बूम करने चाहिए। जो पीछे अभी सिनेरियो चला वही सिनेरियो फिर दोबारा से रिपीट होना चाहिए। लेकिन डिपेंड करता है कि मार्केट का सिचुएशन कैसा रहता है। अभी तो देखिए सब सब साइड में मूवमेंट ही है। तो आप देखते हैं कल, आप वेट कीजिए क्योंकि आज संडे सैटरडे का वीकेंड आप भी सेलिब्रेट कीजिए, मार्केट तो कर ही रहा है साइड वे मूवमेंट में। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।